दोस्तो क्रिकेट और फुटबोल से जुरही खबरों के लिए अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में इस घंटे को भी दबा देना ताकि आपको सबसे पहले खबर पता चले हलो दोस्तो मैं हमीर और अपके मिष्टिव पर बहुत बहुत सौगा थे तो दोस्तो मैं आ गया एक औनाय वीडियो लेकर और इस वीडियो में आपको बताऊंगा मुंबाई इंडियांस क्या खरीदा हुआ आईपेल दोहजाटे के लिए और उसके साथ साथ ही आंट्सोल प्लियार मीचल मैकनिकन के कमबैक के बारे में भी बताऊंगा तो जानने के लिए इस वीडियो को लाज तक जरू देखते रहिए तो दोस्तो आपको तो साथ पता होगा कि आउस्टिलेंट स्वेसर जेसन ब्रेंडरोफ को मुंबाई इंडियांस ने आक्सिन में से 1.5 करोर देकर आईपेल दोहजाटे के लिए खरीदा था लेकिन ब्रेंडरोफ अभी अन्फिट है उनका बैक में पॉब्लेम है और जिसका चलते ब्रेंडरोफ अभी भी वो आईपेल दोहजार आटरा के पूरा सिजन से बाहर हो चुका है और इसलिए आईपेल टेकनिकल कुमिटी ने पिलियार रेगुलिशन के मुतबिक मुम्बाई इंडियन्स को ब्रेंडरोफ के रिफ्लेजमेन में एक नया खिलारी लेने का मौका दे दिया है Mumbai Indians registered and available player pool में से किसी भी खिलारी को अपने टीम में अभी समील कर सकता है और इसी के चलते Mumbai Indians ने New Zealand के फास बला Mitchell McLigan को अपने टीम में समील कर लिया है उनके बेस प्रैस एक करोर देकर as a replacement of Jason Brandrov दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि Mitchell McLigan इससे पहले Mumbai Indians के तरफ से 2015, 2016 और 2017 IPL भी खेल चुके है और 2017 में तो Mumbai Indians का चैंपियन बनने में इनका बहुत बढ़ा योगदन था इन्होंने 14 मैचों में 19 लुकेट लिया था 26.68 एवरेज से आईपियल में इनका बहुत बढ़ा experience है और auction से पहले ऐसा लग रहा था कि Mumbai Indians इनको भी return कर सकता है तो Mumbai Indians दे तरफ से खेलत हुई है भारत में इनका बहुत बढ़ा fan following बन गया है और मुझे लग रहा है कि Mumbai Indians auction में जो गलती किया था इनको ना लेकर और अब इनको लेकर एक बहुत अच्छा decision ले लिया है जो मिचल मैकलिगन के लेने के बाद मुझे लग रहा है कि Mumbai Indians को एक बहुत वरा फाइदा होने वाला है आईपियल 2018 में तो दोस्तो आपको इसके बारे में क्या लगता है आपका क्या राय है मुंबाई ने क्या decision सही लिया या गलत लिया इसके बारे में आपका जो भी राय है मुझे जरू कमेंट में बताईए तो दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही आपको बहुत बाश्च शुक्रिया टाइम निगल की इस वीडियो को देखने के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तर लाइक जरू कर देना और अपने दोस्तों से जरू से जरू करना ताकि उनको भी इस तरह के खबरों क मुझे बारे में पता चले और आप मुझे जरू सोचल मेडियो पर फॉलो किये जिए क्योंकि वहाँ पर मैं लगतानी उचाटवे देता रहता हूँ लिंक डिपस्टम पढ़े तो दोस्तों अभी के लिए आलविदा मैं आपको मिलता हूँ नेक्स वीडियो पे